तो यही मसीन है दोस्तों जिस सिलाई मसीन का कपड़ा नहीं खीचता है यानि कि इसकी दाती जो है ये नीचे हो गया है तो देख लिजिएगा मैं आपको कपड़ा जो है छोटा सा रख करके और सिल्के दिखाने की कोशिज करता हूं पहले फिर इसके बार रिफेर करूंगा तो यहां पर देख लिजिए मैं कपड़ा जो है नीचे दाव के नीचे रख लेता हूं और रहने के बाद देख लिजिए सिल्क मसीन को जो है मैं चलाने की कोशिद करता हूं यहां पर जब सिल्क मैं में चला रहा करके उपर मत करिएगा मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे आपको करना है तो यहां पे क्या करना है जब भी आपको दाती उपर करना है तो सिलाई मसीन को ऐसे पलट लेना है पलट लेने के बाद यहां पे देख लिजिए यहां से दाती है यहां पे पेच लगा हुआ इस क्रो ल पर नीचे तो पहुत हलका सा ठीला करना और यहां पे देखिए यहां पर जो दाटी है एक्दम लेबल पे चल रहा है तो यानिकि यह लेट के लेबल में है इसी के वज़े से कपड़ा ने खींच रहा है अब हमें इस दाथी को जब ऊपर करना है तो यहां से देखेगा उस करने के बाद में यहां पे हमें छोटी सी हथोड़ी ले करके इसको ऊपर के तरफ मारना है थोड़ी ले लिजिए कोई भी चीज से आप मार सकते हलकी हाथ से मालिएका ज्यादा कसके नहीं क्योंकि इसको धीला हलका सकी है इसके वज़े से तो देख लिजिए अब यह दाती ज अधाल आप करो पर से तो आप कैसी इसकी सेटिंग करेंगे जिसे कभी भी आप उसले था तोड़ी मार जाएगे तो ज्यादा उपर जाए तो थोड़ा सा यहां पर सेटिंग करने का लेना है इस तरीके से ईसको डाइवर लगा कर कि और निची के तरफ खिंच लेना देख जादा उचाई ना चले तभी आपकी सेटिंग हो जाएगी अच्छी तरीके से अब यहां पर सेटिंग करने के बाद में देख लिए स्कुरों को अच्छी तरीके से टाइड कर देना यानि यह जो है थोड़ा सा भी लूज रहेगा तो समझ लिजिए कि आपकी जो सिलाई मसी ने चलते चलते कभी अगर दाप अचानक गिर जाएगा तो यह नीचे आ जाएगा तो इसके वज़े से यहां पर अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से हो गई ही तेहें कि चलाते समय आपको दातीदींगी दे रहा है कितना गज़काश इटिंग हो गया अब हम क्या करते हैं इस तरीके से हम दाब को लगा करके और इसके पती तलाई्ट करके फिर दिखाते फिर आप देखिएगा में पीर चलता है और यहाण ना दाब दाती जो खराब हो जाता है यानि नीचे हो जाता है क्यों हो जाता है यहां पे हम आपको कपड़ा रखकर के सिल्के दिखाते हैं यानि धागा नहीं लगा है अब दिखाते हैं आपको कि देख लिजिए गा कि किस तरीके सीट कपड़ा खीचने लगेगा देख लिजिए यहां पर अब यह जो सिल्के अब अच्छी तरीके से कषिच रहा है कोई दिक्कत नहीं आ रहा है तो इसी तरीके से आप अपने सिल्केशाब को सेट कर लिजिए झाल